हे एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप सब अच्छे होंगे। तो आप लोग इतना दिन से इंतज़ार कर रहे होंगे, सोच रहे होंगे मेरा कोई रेसिपी नहीं आ रहा है। तो चलिए एक गांव की तरफ का रेसिपी लेके आए हैं और आप लोग साथ शेयर करते हैं। तो ये क्या है, आप लोग क्या इसको जानते हैं? जी हाँ, इसका नाम है malkanda. गांव में इसको malkanda बोलते हैं। आप लोग क्या नाम से बोलते हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिट्टी के अंदर होता है और ये जड़ी बूटी से कम नहीं है। इसका आप सब्जी या चटनी बना के खाएंगे तो आपको पुराना से पुराना खांसी ठीक हो जाएगा। किसी को बहुत ज़्यादा खांसी है, ठीक नहीं हो रहा है, इलाज करा के थक गया है, तो इसका आप चटनी बनाइए या तो फिर इसका आप क्या बोलते हैं ग्रेवी वाला सब्जी बनाइए और वो खाइए। देखिए खांसी कैसे छूमंतर हो जाएगा। तो आप लोग देख रहे हैं इसको छील रहे हैं हम। बहुत सारे लोग होते हैं इसको बैठी से काटते हैं क्योंकि बहुत बड़ा साइज था इसका। मेरे पास बैठी में धार नहीं था, इसकी वजह से हम चाकू से कच कट रहे कट कर रहे हैं। और काटने में मेरे को बहुत मेहनत लगा था क्योंकि बहुत बड़ा साइज था। तो इसको छोटा-छोटा टुकड़ों में पहले कट किए, उसके बाद इसको हम लोग छीलें। छीलने के बाद इस तरह से सबको हम लोग पहले अच्छे से फ्रेश करेंगे। ये देखिए, तो एक साइड हम इतना सारा है था तो इसको रख देंगे साइड करके और थोड़ा सा कट करके सब्ज़ी बनाएंगे इसको। तो बहुत ही टेस्टी लगा था हम लोग को सब्ज़ी खाने में। तो इस तरह से देखिए ले लिए थे और इसको हम लोग लोरी पार्टी में ऐसे करके छेचेंगे इसको पहले, यानी कि क्या बोलते हैं इसका, पीसेंगे इसको अच्छा सा, इसको बारीक बनाएंगे पूरा इसका ग्रेवी वाला सब्जी बनाना है इसके लिए। आप इसको चाहें तो मिक्सर जार में भी पीस सकते हैं, लेकिन मिक्सर जार में ये नहीं पिसाएगा क्योंकि ये थोड़ा लरलरापन होता है इसमें, इसलिए तो इसको हम लोग लोरी पार्टी से अच्छे से पीस लेंगे, चटनी पीसते हैं उस तरह से। तो थोड़ा मेहनत लगेगा लेकिन खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। लोरी पार्टी का आप यदि पीस के बनाइएगा तो इसका और भी टेस्ट बढ़ जाता है। तो देखिए हम पीस के साइड रख लिए हैं और कढ़ाई चढ़ा दिए हैं। कढ़ाई में डाल देंगे सरसों या फिर राई। आप इसी तरह से बनाइएगा, बहुत ही टेस्टी लगेगा और आपका खांसी छूमंतर हो जाएगा। तो आप लोग देखिए इस तरह से हम पीस कर रख लिए थे, उतना सारा था सबको पीसने में थोड़ा वक्त लगा, लेकिन हम सबको पीस लिए थे धीरे धीरे करके। और इसी तेल में हम लोग डाल देंगे ये पीसा हुआ पेस्ट को और इसको भूनेंगे हम लोग। जितना देर तक आप भूनेंगे इस, उसका इतने ही ज़्यादा फ्लेवर टेस्ट अच्छा लगेगा। तभी तो खांसी ठीक होगा जब आप अच्छे से इसको भूनेंगे। तो ये देखिए इसको हम लोग तेल में बहुत अच्छे से पाँच से छः मिनट तक भूनेंगे, फ्राई करेंगे नमक डाल करके और हल्दी डाल करके। जो जो चीज़ में मैं मेहनत लगता है बनाने में वो सेहत के लिए बहुत ही अच्छा ही होता है। तो थोड़ा मेहनत हमको लगा बनाने में, पर खाने में और हम लोगों के हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा है। कभी ज़रूर खाना चाहिए सबको। यदि आपके घर तरफ अवेलेबल है तो ज़रूर इसको बनाइए, खाइए और इसका मज़े लीजिए। तो ये देखिए धीमी धीमी आंच पर इसको हम लोग पहले भूनेंगे।
जैसे कि आप लोग को बताएँ कि इसको भूनना बहुत ज़रूरी है, भूनेंगे तभी इसका टेस्ट अच्छे से आएगा। तो देखिए तब तक हम लोग मसाला बना लेते हैं। तो गोल की जीरा डाल दिए थे एक चम्मच, चार लाल मिर्ची डाल दिए हम लोग। इसमें एक टुकड़ा अदरक का डालेंगे और लहसुन डालेंगे थोड़ा ज़्यादा करके और इसका हम लोग पेस्ट बनाएँगे। पानी डाल लेंगे थोड़ा सा इसमें और थोड़ा सा सरसों भी ऐड करेंगे। सरसों बोलिए या फिर राई बोलिए, इन सब मसालों के देखिए पेस्ट बन के तैयार हो गया है। तब तक हम लोग का भून ही रहा था, धीमे धीमे आंच पे इसको नीचे नहीं रखे थे। जैसे कि आप लोग को बताएँ, इसको भूनना बहुत ज़रूरी है अच्छे से। अब इसमें हम लोग नमक ऐड कर दिए हैं और जो मसाले हम लोग पीसे हैं अभी, वो मसाले भी साथ में ऐड करेंगे। तो थोड़ा बनाने में थोड़ा मेहनत लगता है, पर कोई बात नहीं, खाना है तो थोड़ा मेहनत करना ही पड़ेगा। तो किनको किनको इसका नाम पता है आप लोग भी कमेंट करके बताइएगा। हम लोग हर तरफ़ इसको malkanda बोलते हैं, आप लोग क्या बोलते हैं? अब बारीक पेस्ट करके मसाले जो रखे वो सारे मसाले इसमें ऐड कर देंगे और साथ में मसालों को मिला करके हम लोग इसको भूनेंगे। जो भी मसाले बनाए थे सारे मसाले ऐड कर देंगे। अब इसको दो से तीन मिनट फिर से भूनेंगे हम लोग। शहर में जो लोग रहते हैं उनको शायद नहीं पता होगा, लेकिन जो लोग गांव से जुड़े हुए हैं उनको ज़रूर पता होगा इस रेसिपी के बारे में। और उन लोग बनाते भी होंगे, खाते भी होंगे। मम्मी के जब घर में हम थे तो अक्सर मेरी मम्मी बनाती ही रहती थी। ये malkanda मेरा मौसी के घर से आया था, मेरा भाई मेरे घर आए थे तो लेके आए थे। तो हम बहुत सालों के बाद में इसको बना रहे हैं और खा रहे हैं, बहुत ही अच्छा लगा था खा के। तो ये देखिए बहुत अच्छे से मसाले malkanda सारा अच्छे से भून गया था, बहुत अच्छा सा। आप चाहें तो इसी तरह से इसको खा सकते हैं चटनी के रूप में। चटनी बहुत ही टेस्टी लगता है। मेरा भाई को तो ग्रेवी से ज़्यादा चटनी ही अच्छा लगा था। तो ये देखिए मसाला और malkanda बहुत अच्छे से भून गया। भाई के लिए निकाल दिया था ये चटनी। तो आप लोगों को भी खाने का मन है तो इस तरह से चटनी खाइए, बनाइए। और चटनी यदि नहीं खाना है तो आप लोग ग्रेवी वाला सब्जी बनाइए, बहुत ही टेस्टी लगता है। यदि बनाइएगा खाइएगा तो आप अपनी उंगलियां खुद का चाट लीजिएगा, इतना टेस्टी लगता है। तो देखिए थोड़ा सा रखे थे हम, तो थोड़ा सा चलिए ग्रेवी बना लेते हैं। इसमें पानी ऐड कर देंगे। मिक्सर जार में जो भी मसाले लगे हुए थे उसी को धो करके हम लोग डाल दिए हैं। यदि आपको ग्रेवी थोड़ा ज़्यादा करना तो ज़्यादा बनाइए, कम रखना तो कम बनाइए।
तो थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे और अच्छे से उबाल आने देंगे, एक मिनट से दो मिनट। उसके बाद बन के ये तैयार हो जाएगा हम लोग को ग्रेवी वाला malkanda का सब्ज़ी। कौन कौन घर में बनाए हैं, खाए हैं, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आप लोग सारे कोई। आप लोगों को लग रहा हो क्या बनाई है, पर आप लोग ज़रूर देखिए वीडियो को, देखिएगा तभी समझ में आएगा। और अच्छा लगता है तो लाइक सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और लोगों के साथ शेयर करिएगा। लेकिन एक बात ज़रूर ध्यान रखिएगा कि जिनको खांसी का प्रॉब्लम है वो इसको बनाएं, खाएं और लाइक सब्सक्राइब करें। मिल।